Hello my dear friends, welcome back my YouTube channel Sudha's home. Friends, आज हम आपसे बहुत ही आपसे बहुत ही टेस्टी, लाजवाब और आसान तरीके से बनने वाले आलू के पापड़ की रेसिपी शेयर कर रहे हैं।
आज हम आसान तरीके
यह पापड़ खाने में बहुत ही टेस्टी लगते हैं और इनको बनाना भी बहुत आसान है। आज हम इन पापड़ को बिल्कुल अलग तरीके से बनाएंगे। सो फ्रेंड्स, आप वीडियो को फुल वॉच कीजिएगा। और फ्रेंड्स, आज हम बनाने वाले हैं इस पापड़ की रेसिपी को कुछ खास ट्रिक के साथ। आप प्लीज़ वीडियो को फुल वॉच कीजिएगा और मुझे कमेंट करके ज़रूर से बताइएगा
कि आपको ये मेरे अलग तरीके से बने आलू के पापड़ की रेसिपी कैसी लगी। तो चलिए फ्रेंड्स, बनाना शुरू करते हैं। आलू के पापड़ बनाने के लिए हमें चाहिए होंगे उबले आलू। तो ये हमने मीडियम साइज़ के दो उबले आलू लिए थे, जिनको हमने मैश कर लिया है।
फ्रेंड्स, जब भी आप आलू के पापड़ बनाएं तो आलू को बॉईल होने के बाद उन्हें तुरंत छीलकर मैश कर लें। जी हाँ फ्रेंड्स, गरम-गरम आलू बहुत जल्द मैश हो जाते हैं। आलू मैश होने के बाद भी हम इन्हें कद्दूकस करेंगे। अगर आप आलूओं को मैश ना करें तो डायरेक्ट इसे कद्दूकस भी कर सकते हैं। तो कद्दूकस करने के लिए हमने ये इस तरीके का ये चॉपर लिया है। जी हाँ फ्रेंड्स, ये लोहे से बना चॉपर है। इससे बहुत जल्द आलू मैश हो जाते हैं और बहुत ही आसान तरीके से। अब हम थोड़े से आलू की पिट्टी हाथ पर लेंगे और इस तरह से हम हाथ से इसे मैश करते जाएंगे। हमें आलूओं को एक बार में नहीं फ्रेंड्स, दो से तीन बार मैश करना है ताकि आलू हमारे अच्छे से मैश हो जाएं और बहुत ही चिकने निकल कर आएँ। जी हाँ फ्रेंड्स, ये खास टिप्स है। आप इस बात का हमेशा ध्यान रखें कि आलूओं को आपको एक बार में नहीं, दो से तीन बार मैश करना है। जितने अच्छे से आप आलूओं को मैश करेंगे उतने ही अच्छे आपके आलू के पापड़ बनकर आएंगे। तो हम फिर से आलूओं को अच्छे से मैश कर लेते हैं। ये आलू दो से तीन बार मैश करने के बाद अच्छे से सॉफ्ट एंड स्मूथ हो जाएंगे। फ्रेंड्स, वैसे तो हम इजीली तरीके से सभी लोग आलू के पापड़ को बनाना जानते हैं, लेकिन आज हम कुछ टिप्स और ट्रिक के साथ इस आलू के पापड़ को बनाएंगे। सो फ्रेंड्स, आप वीडियो को फुल वॉच कीजिएगा और अगर आपको ये मेरी वीडियो जरा सी भी पसंद आए तो आप अपनी फैमिली फ्रेंडों के साथ शेयर कीजिएगा और साथ में मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। तो ये हमने आलूओं को मैश कर लिया है, तो अब इसमें हम मसाले ऐड करते हैं। सो फ्रेंड्स, मसाला भी हमने बहुत ही अलग तरीके से बनाकर तैयार किया है। ये हमने चार सूखी लाल मिर्च को और इसमें आधा चम्मच से भी कम नमक और आधा चम्मच जीरा डालकर पीस लिया है। आप एक साथ इस तरह से मसाले को बनाकर रख लें और उसके बाद अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग इसमें मसाले ऐड कर दें। तो यहाँ पर मैं कम ही पापड़ बना रही हूँ, तो इसलिए मैं इसमें आधा चम्मच के करीब ही मसाला ऐड करूँगी। और फ्रेंड्स, आप पापड़ किसी के भी बनाएं, नमक का आप खास ध्यान रखें। पापड़ में हमेशा नमक कम ही डालें। जी हाँ फ्रेंड्स, नमक का आप खास ध्यान रखें। और अब हम सारे ही मसालों को अच्छे से मिला लेंगे।
फ्रेंड्स, आलू के पापड़ को बनाना बहुत आसान है। अगर आप ऐसी ही अच्छी अच्छी वीडियो को देखना पसंद करते हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और साथ ही में बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिएगा ताकि आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले मिले आपको देखने को। तो फ्रेंड्स, अब ये आलू हमारे हाथ पर चिपक रहे हैं। तो आलू हमारे हाथ पर चिपके ना, इसके लिए हम हाथ पर थोड़ा सा ऑयल लेंगे और ऑयल लगाने के बाद हम इस पिट्टी को अच्छे से चिकना कर लेंगे। अभी आलू की पिट्टी हमारे हाथ पर चिपकेगी भी नहीं और स्मूथ और चिकनी बनकर तैयार हो जाएगी। अब ये आलू की पिट्टी पापड़ बनने के लिए तैयार है। अब हम इसकी लोइयाँ बनाकर तैयार करेंगे। तो लोइयाँ बनाने के लिए हमने हाथ को अच्छे से धो लिया है। हाथ को धोने के बाद हम थोड़ा सा ऑयल हाथ पर लगाएंगे और छोटी सी नींबू के आकार में बैटर को लेंगे और इसकी गोल गोल लोई बनाकर तैयार करेंगे इस तरह से। तो ये आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, एक लोई हमने बनाकर तैयार कर ली है। तो बिल्कुल इसी तरह से हम अपनी ये सारी लोइयों को बनाकर तैयार करेंगे। और फ्रेंड्स, यहाँ पर आपको ध्यान रखना है, अगर आप ज़्यादा आलू के पापड़ बना रहे हैं तो लोइयाँ आपको एक साथ नहीं बनाकर रखनी है। सिर्फ आपको 10-12 लोइयाँ बनाकर रख लें, उसके बाद आलू के पापड़ बनाएं। अगर आपने एक साथ सारी लोइयाँ बनाकर तैयार कर ली तो आलू की लोइयाँ पर पपड़ी जम जाएगी। तो हमारे पास कम ही बैटर था, तो इसलिए हमने ये सारी लोइयाँ को बनाकर तैयार कर लिया है। अब हम इन लोइयों से आलू के पापड़ बनाकर तैयार करेंगे। आलू के पापड़ बनाने के लिए हमें चाहिए होगी प्लास्टिक की प्लेन पॉलीथीन और चकला। चकले पर हमने पॉलीथीन को रख दिया है। अब इस पॉलीथीन को हम चिकना कर लेते हैं। तो थोड़ा सा हाथ पर ऑयल लेंगे और इसे चिकना कर लेंगे। इतना सा ऑयल काफ़ी है। और फ्रेंड्स, यहाँ पर आपको ध्यान रखना है कि जब भी आप आलू के पापड़ बनाएं तो पॉलीथीन को ज़रूर से चिकना कर लें, उसके बाद लोई को रखें। और अब हम आधी पॉलीथीन को पलट देते हैं। पॉलीथीन को पलटने के बाद हम इस पापड़ को हाथ से नहीं, इस बर्तन से बनाएंगे। तो बर्तन भी आपका ऐसा होना चाहिए कि नीचे की सतह से एकदम चिकना होना चाहिए, यानी कि नीचे की सतह आपकी एक जैसी हो। और उसके बाद इस तरह से बर्तन को आप रखें और इसे हल्के हाथ से प्रेस कर दें। जब आप इस बर्तन को इस तरह से प्रेस करेंगे तो बहुत ही इजीली तरीके से गोल पापड़ बनकर आएगा। और फ्रेंड्स, इस बर्तन से हमने ये पापड़ को बनाकर तैयार कर लिया है। तो देखा फ्रेंड्स, बिल्कुल मशीन जैसा पापड़ हमारा बनकर तैयार हुआ है। तो ऊपर वाली पॉलीथीन को हमने हटा दिया है। तो आप देख सकते हैं पापड़ हमारा देखने में कितना सुंदर लग रहा है। यहाँ पर आपको एक बात का ध्यान रखना है कि पापड़ को आपको ज़्यादा पतला नहीं बनाना है, हल्का इसे मोटा रखना है। और इसे आप डायरेक्ट प्लास्टिक की पॉलीथिन पर धूप में डाल दें सूखने के लिए। तो यहाँ पर मैं आपको दिखाने के लिए एक प्लेट में दिखा रही हूँ। तो ये आप देख सकते हैं बहुत ही इजीली तरीके से प्लास्टिक की पॉलीथिन से ये पापड़ निकल गया है। तो बिल्कुल इसी तरह से हमने ये सारे ही पापड़ों को बनाकर तैयार कर लिया है और इन्हें धूप में सुखाने के लिए छोड़ दिया है।
देखने से ही आपको पता चल रहा होगा कि ये पापड़ कितने सुंदर लग रहे हैं। जब ये देखने में इतने सुंदर लग रहे हैं तो खाने में तो और भी ज़्यादा यम्मी लगेंगे। तो ये सारे ही पापड़ों को हमने दो दिन की धूप में अच्छे से सुखा लिया है। तो दो दिन बाद हम पापड़ों को चेक करते हैं, ये आप देख सकते हैं पापड़ हमारे एकदम अच्छे सूख कर तैयार हो गए हैं। तो फ्रेंड्स, देखा आपने, ये पापड़ हमारे कितने सूख कर अच्छे खिले खिले लग रहे हैं। अब इन पापड़ों को हम तलेंगे। एक एक पापड़ हमारा बहुत ही अच्छा बनकर आया है। अगर आप भी ऐसे ही पापड़ों को बनाना चाहते हैं तो आप भी इस तरीके से इस बार इस holi पर इस पापड़ की रेसिपी को ज़रूर से ट्राई कीजिएगा। और मुझे कमेंट करके ज़रूर से बताइएगा कि आपको ये मेरे पापड़ की रेसिपी कैसी लगी। सो फ्रेंड्स, अब इन पापड़ों को हम तलते हैं। तो तलने के लिए हमने पहले ही कढ़ाई में ऑयल को गर्म होने के लिए रख दिया था। फ्रेंड्स, यहाँ पर आपको ध्यान रखना है कि आलू के पापड़ तलने के लिए ऑयल मीडियम टू लो गर्म होना चाहिए, यानी कि वो ना ही ज़्यादा गर्म हो ना ही ज़्यादा ठंडा हो, अच्छा गर्म ऑयल होना चाहिए। अगर हमने ज़्यादा गर्म ऑयल में पापड़ को तल दिया तो पापड़ आपके जल जाएंगे। ये पापड़ थोड़े से पतले होते हैं तो इसलिए हम इन्हें हल्के ही गर्म ऑयल में सेक कर तैयार करेंगे। तो ये आप देख सकते हैं एक पापड़ को हमने सेक कर तैयार कर लिया है। देखने में ही ये पापड़ कितना टेस्टी लग रहा है। तो चलिए फ्रेंड्स, हम आपको दूसरा पापड़ सेक कर दिखाते हैं। तो देखा आपने इन पापड़ों को सेकना कितना आसान है। और ये आप देख सकते हैं हमने लो टू मीडियम फ्लेम रखा है और हल्के गर्म ऑयल में ही पापड़ को सेक कर तैयार किया है। तो जितने आपको एक बार में पापड़ तलने हो आप उतने पापड़ को तल कर तैयार कर लें और गर्मा गर्म इन पापड़ों को एंजॉय कीजिए। सो फ्रेंड्स, ये सारे ही पापड़ों को हमने तल कर तैयार कर लिया है। अभी इन पापड़ों पर हल्का हल्का ऑयल है, जैसे जैसे पापड़ ये ठंडे हो जाएंगे ऑयल भी इनसे अलग हो जाएगा। तो आप भी फ्रेंड्स एक बार इस तरीके से इस रेसिपी को ज़रूर से ट्राई कीजिएगा।
सो फ्रेंड्स, कैसी लगी आपको ये मेरी वीडियो? I hope कि ज़रूर से पसंद आई होगी। पसंद आए तो प्लीज़ एक बार इस रेसिपी को ज़रूर से ट्राई कीजिएगा और मुझे कमेंट करके ज़रूर से बताइएगा कि आपको ये मेरी रेसिपी कैसी लगी।
तो अभी के लिए इस वीडियो में इतना ही। मिलते हैं हम एक और नए पापड़ की रेसिपी के साथ। और फ्रेंड्स, अगली वीडियो भी हम पापड़ की शेयर करने वाले हैं बहुत ही अलग तरीके से। तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा, साथ ही में बेल आइकन भी प्रेस कर दीजिएगा ताकि आने वाली वीडियो।